दोस्तो अगर हम इंसानों से कोई पूछे कि धर्ती में रहने के लिए सबसे जरूरी क्या है तो सभी लोग कहेंगे कि रोटी कपड़ा और मकान लेकिन इन सबसे भी जरूरी एक चीज है वहा है ऑक्सिजन क्योंकि इसके बिना धर्ती पर रहना बिल्कुल भी संभव नहीं है लेकिन दोस्तो कभी सोचा है कि ओक्सिजन सिर्फे 5 सेकेंड्स के लिए धर्ती से गाइब हो जाई तो क्या होगा बहुत से लोग कहेंगे कि हम तो एक मिनट तक सांस रोख सकते हैं तो 5 सेकेंड्से में ज्यादा कुछ भी नहीं होगा लेकिन यह नहीं बूलना चाहिए कि ओक्सिजन सिर्फ हम इनसानों के लिए ही नहीं बलकि पेड़ पहुंदे जानवर वा लगभग धर्ती पर सभी के लिए सबसे जरूरी है। तो आज हम आपको एक हैरत अंगेज बात बताएंगे कि अगर सिर्फ 5 सेकेंड्स के लिए धर्ती से ओक्सिजन खत्म हो जाती है तो धर्ती का क्या हाल होगा। तो दोस्तों सबसे पहले हमारी प्रिथवी की उपरिस्ता पर मौजूद ओजोन परत गायब हो जाएगी क्योंकि इस परत पर अधिकतर ओक्सिजन के अणुग मौजूद होते हैं और ओक्सिजन खत्म होते ही यह परत भी गायब हो जाएगी। ताला ज़्यादा दिखाई देने लगेगा दोस्तों ऑक्सिजन की कमी के कारण हमारे आसपास के हवा का दवाव कम होने के कारण हमारे कान के अंदर का हिस्सा फट जाएगा क्योंकि ऑक्सिजन कान तथा बाहर के हवा के दवाव को समान बनाई रखने में मदद करता है साती जीवीत कोषकाओं में भी ऑक्षिजन मौजूद होती है लेकिन ऑक्षिजन ना होने के कारण कोषकाओं में सिर्फ हैडोजन रह जाएगी जिससे कोषकाओं के फटने की भी संभाव ना हो जाएगी वहीं दोस्तो ऑक्सिजन के खत्म होने से धर्ती की सतह 10 से 12 किलोमेटर नीचे खिसक जाएगी जिसे धर्ती में मौजू सिमेंट और कंक्रीट से बने घर वह इमारतें टूटने लगेंगे और पानी S2 यानि के हैडिजन और ऑक्सिजन से मिलकर बना होता है लेकिन ऑक्सिजन होने के कारण धर्ती पर मौजूद पानी वास्व बनकर उड़ने लगेगा जिससे बड़े-बड़े महासागर तेजी से सूखने लग जाएंगे और पानी में रहने वाले जिऊँं का स्थित्व भी संकट में आ जाएगा और दोस्तो गाड़ी के इंजन इधन को जलाने के हवा में मौजुद ऑक्सिजन का इस्तमाल करते हैं लेकिन ऑक्सिजन ना होने के कारण सभी गाड़ी अपने जिगह पर रुख जाएंगे और हवाई जहाज भी 5 सेकेंड से तक धर्ती की ओर तेजी से गिरने लगेंगे और अगर धर्ती से कुछ उपर ही उड़ रहे होंग सामना ना करना पड़े तो इसका एक ही उपाई है अधिक से अधिक पेड़ लगाएं और पेड़ की कटाई कम करें क्योंकि पेड़ कारण डाय ओक्सिजन को छोड़ते हैं जिससे धर्ती इंसानों के रहने योग्ये बने रहे ये बड़ी अच्छी बात कही है तो दोस्तों आज की वीडियो से आपको अगर कुछ सीखने को मिला हो तो पिलीज हमारे चैनल को जरूर से सब्क्राइब कीजिएगा हम आपके लिए ऐसी बहुत सारे इंट्रेस्टिंग वीडियो लाते रहते हैं तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जै हिंद जै भारत